हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अगर आप ये छः काम करते हैं तो आपके लिए IncometaxReturn फाइल करना मैंडेटरी है, भले ही आपकी इनकम ढाई लाख से कम हो। तो चलिए जानते हैं वो कौन से काम हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स एंड अलर्ट्स आपको टाइमली मिलते रहें। तो दोस्तों, आपको याद होगा गवर्नमेंट ने एक ट्वीट किया था जहाँ पे जो है कुछ ट्रांजैक्शन का जिक्र किया था जो आपकी 26 एएस में रिफ्लेक्ट होंगी। साथ ही यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट कंडीशंस भी लिखी गई थी कि itrfiling आपके लिए किन केसेस में कंपलसरी की गई है। हालांकि इस ट्वीट को अभी डिलीट कर दिया गया है, लेकिन इस इन कंडीशंस के लिए, इन ट्रांजैक्शन के को विड्रॉ करने की अभी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट गवर्नमेंट की तरफ से नहीं हुई है। तो चलिए वह जान लेते हैं एक बार ये कंडीशंस क्या थी। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको बताया गया है compulsory filing of return by person having bank transactions above rupees thirty lakh. तो आप 30 लाख से ज़्यादा की अगर कोई बैंक ट्रांजैक्शंस कर रही हैं तो आपके लिए IncometaxReturn फाइलिंग को कंपलसरी किया गया है। कैसी ये ट्रांजैक्शंस हैं, किस तरह से ये, अ, जो है देखी जाएंगी, उससे रिलेटेड अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं आई है, लेकिन ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है जल्दी ही कोई नोटिफिकेशंस आएगी अगर ये चीज़ें एप्लीकेबल हैं तो। तो जैसे ही इससे रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन आती है मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। नेक्स्ट इन्होंने कहा है all professionals and business having turnover above rupees fifty lakh. तो अगर आप प्रोफेशनल हैं, आपकी रिसिप्ट 50 लाख से ज़्यादा है, अगर आपका बिजनेस है, आपका टर्नओवर 50 लाख से ज़्यादा का है, तो आपको IncometaxReturn फाइल करना मैंडेटरी है। नेक्स्ट इन्होंने कहा है payment of rent above rupees forty lakh, forty thousand. अगर आप 40,000 से ज़्यादा का रेंट पे कर रहे हैं तो आपके लिए IncometaxReturn फाइलिंग मैंडेटरी की गई है। तो ये तीनों चीज़ें आपकी जो है इस ट्वीट के अंदर बताई गई हैं। अभी इनको लेकर ना ही कोई नोटिफिकेशन आई है, ना ही कोई एक्सप्लेनेशन आई है कि किस तरीके से ये चीज़ें काउंट की जाएंगी। जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आएगी तो उससे इसकी ज़्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। अभी जो हमारे नए Incometax फॉर्म आए थे उनमें अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी कुछ केसेस में itrfiling को कंपलसरी किया गया है। तो कौन-कौन से वो केसेस हैं वो भी मैं आपको बता रही हूँ। तो दोस्तों, itrfiling compulsory की गई है अगर आपने करंट अकाउंट में 1 करोड़ से ज़्यादा की डिपॉजिट कराई है, एक या एक से ज़्यादा करंट अकाउंट में अगर आपने 1 करोड़ से ज़्यादा की डिपॉजिट कराई है तो आपको आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी किया गया है। नेक्स्ट इन्होंने कहा है अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी बिल एक लाख से ज़्यादा का पे किया है, एक लाख से ज़्यादा के इलेक्ट्रिसिटी पर आपने एक्सपेंसेस किए हैं, तो आपके लिए incometax return फाइल करना मैंडेटरी किया गया है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, अगर आपने फॉरेन ट्रैवल पर दो लाख से ज़्यादा का खर्चा किया है तो भी आपके लिए incometax return फाइल करना मैंडेटरी है, भले ही आपकी इनकम टैक्सेबल लिमिट से कम हो, भले ही आपकी इनकम ढाई लाख से कम हो, आपको ITR फाइल करना compulsory है। तो ये छः ऐसे केसेस हैं जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं कि कब आपके लिए ITR फाइल करना compulsory होगा। तो ये थे मेरे इम्पॉर्टेंट वीडियो। आई होप ये आपके लिए है यूज़फुल। Thank you for watching.